कि पंचायत राजजियन रिक्टर ने उल्लिक किया गया है कि साथ डिवस्पूर में ग्रामिनों को सुचना होना चाहिए कि ग्राम सभा होनी है अगर कोई भ्यापत काली निश्चिती आ जाती है तो उसमें तीन दीन का डेट दिया हुआ है वो भी उसका कारण बताना पड़ेगा कि कि तीन दीन में वो क्यों कर रहे है जबकि इसके पहले ऐसा होता नहीं था हमारे अचानक में ग्राम सभा रख लेते थे और ग्राम सभा ऐसी होती थी कि ग्राम सभा में जैसे छे माल्च की जो ग्राम सभा में मेरे है मनमानिक तोर पे वहाँ पे यह चीज पहले से किसी को पता भी नहीं था कि जंगल देने की बात कही जाएगी इसमें और वहाँ जाने पे यह पता हुआ कि जंगल को कंपनी को देने की बीच की बात है इस ग्राम सभा में तो वहाँ पे 184 लोग उपस्थित हुए और 184 यह रोजगार शहायक तीनों ने अपना सील लगा के वहीं पे अपना खाता क्लोज किया खरवाई उपस्थित दीन रात में लोगों ने एक घर में बैठके उसी प्रधान के घर में बैठके और इन लोगों ने वोटर लिष्ट उठाया और 184 जहां पे क्लोज था 85, 86 और 87 तीन ये नमबर के सामने उन लोगों का सील है और 88 से फिर सिगनेचर इस्टार्ट हुआ नाम इस्टार्ट हुआ तो 1125 तक गया है उसमें 9 मिर्तक है और जोर लोग जेल में थे उस समय उनका भी नाम ग्राम सभा में मिलता है तो इस प्रकार की ग्राम सभा हुई है जिसमें हम लोगों ने आवाज उठाया और यहां पर ग्राम सभा की प्रक्रिया भी अलग लगती है इसका मुझे पूर्ड रूपेड ग्यान नहीं है कि कारिवाही रजिस्टर और उपस्थिती रजिस्टर अलग जहां पर बनाया जाता है कारिवाही चाहे कुछ हो या ना हो उपस्थिती सुरू हो जाती है अब इधर क्या प्रस्थाव रिखा जारा उसका कोई पता नहीं वसे मेरे हिसाब से तो होना चाहिए कि कारिवाही हो रही है कारिवाही जहां से क्लोज होती है वही से उपस्थिती स्टाट हो जाना चाहिए जहां से उपस्थिती सुनाया से और हम लोगों ने SDM कलेक्टर वगरह से डिमांड किया है कि ग्राम सभा की पूरो सुचना नोटिस द्वारा जारी की जाए और उसने पूर्ण वीड़ संपूर्ण तरह से वीडियो रिकार्डिंग पूरा किया जाए और बाहरी पर विच्छक भी लाए जाए महां पर यह स अधिवसी केस में है और मैं सपत पूरवक बोलता हूं कि यह उस वक्त पे दो दिन नहीं गये थे जंगल गये ही नहीं थे वहां पर और कोई छणखानी नहीं हुई कंपणी के अधिकारियों से जंगल विबाक के अधिकारी से पूलिस प्रसासन भी मा मौजूद थी महिला कुरूस दोनों थे पर किसी भी प्रकार का छणखानी नहीं कि हमारे महां संगर समिती कि अधिकार है कम से कम एक बार सुचित किया होता नोटिस जारी तो करना चाहिए कि आपके ऊपर ये मुकदमा दर्ज है आप थाना आ जाहिए तो इन्होंने क्या किया था कि ये लोग थाने नहीं पहुंचे होते एक पार कंफर्न तो करना चाहिए और पुलिस बताईए बारा बजे रातिरी के वक्त में चोरों की भाज जा करना चाहिए और भरोसा स्वयम पर किसी करुचारी दिकारी पर नहीं कि कॉलेक्टर आएगा नहीं आएगा सही है यह है कि हम लोगों ने अपने तरफ से यह आवेदन किया है कल उस अपमाउती को लेकर हम लग लड़तो सकते हैं कि मैंने बोला था आप में नहीं किया आपकी कमी है मेरी कमी नहीं कि सारा जिम्मेवारी कंपणी को संवधिया सासन की पूरी जिम्मेवारी कंपणी को संवधियात मैंने यही बोला कि जब सारा काम कंपणी ही करेगी तो आप प्रधान मंत्री जो है उसको इस्तिफा दिलवादी जी रिजाइन मरवादी जी कंपणी बने और जो मुख्य मंत्र प्रक्रिया उसको भी रिजाइन मरवादी जी कंपनी ही रहेगी जो सारा प्रक्रिया कंपनी करेगी तो आप किस लिया हैं